तो गाइस मैं हूं ankit और आप देख रहे हैं Wrestling Fans Network. शुरू करते हैं भाई अपनी बातों को हम लोग सबसे पहले brock lesnar से। तो इससे पहले वाली वीडियो अगर आपने नहीं देखी है तो जाके जरूर से देखना, because breaking news उसके अंदर ही है brock lesnar को लेकर। तो भाई जो brock lesnar है वो कंफर्म हो चुके हैं कि बहुत ही जल्दी आपको WWE के अंदर वापस आते हुए दिखेंगे, because WWE इसके पीछे पड़ चुकी है। कहा गया है रेसलिंग ऑब्जर्वर लाइव के अंदर ब्रायन एल्वरेस की तरफ से कि जो प्रोसेस है वो चालू हो चुका है, यानी बैक स्टेज लेसनर को लेकर डिमांड्स चालू है एंड अभी ये लोग तरीका ढूंढ रहे हैं कि किस तरीके से कहाँ पे कब लेसनर को लाना है। अब यहाँ पे इस वीडियो के अंदर इस अपडेट में मैं आपको बताता हूँ कि भाई एक्सपेक्टेड डेट क्या है, because अब सबके दिमाग में यही क्वेश्चन है कि चलो लेसनर आएगा ये तो पता चल गया, लेकिन कब आएगा। तो एग्जैक्ट डेट तो नहीं है, लेकिन एक एक्सपेक्टेड टाइम फ्रेम मैं आपको बता सकता हूँ दो तीन सिचुएशन देखे। अभी लेसनर के ऊपर देखो एलिगेशंस लगे हुए हैं, ना ही वो ऐसे प्रूव हुए हैं कि भाई वो कल्प्रिट हैं और ना ही वो किसी भी तरीके से भाई उस चीज़ से साफ सुथरे निकले हैं। तो अभी वो चीज़ प्रोसेस के अंदर है, लेकिन सपोज करो ये केस वगैरह एलिगेशन वगैरह रैप अप हो जाता है तो then ये सब होते होते एक साल लग जाएगा मिनिमम बता रहा हूँ मैं। तो अगर WWE वेट करती है इन चीज़ों के खत्म होने का तो then पूरा एक साल वेट करना पड़ेगा। रेसलमेनिया 41 के आसपास या उसके बाद लेसनर देखने को मिलेंगे। लेकिन क्योंकि अभी WWE डिस्कस कर रही है रिटर्न के बारे में, that means कि उनका माइंडसेट ये नहीं है, मतलब वो ये सोच रहे हैं कि भाई वेट नहीं करना है, बस सिंपल रिटर्न करा देना है। तो शायद उनको ये केस एलिगेशन से फ़र्क नहीं पड़ रहा, because brock lesnar एक बहुत बड़ा नेम है। तो इस कंडीशन में WWE कभी भी रिटर्न करा सकती है एंड जो मोस्ट लाइकली प्लेस है वो समर स्लैम है, उसके पीछे कहीं भी नहीं है। Because summer slam तक क्या होगा, अभी अगस्त तीन के लिए समर स्लैम अनाउंस हुआ जो कि अब चार अगस्त के लिए हो जाएगा। तो ऐसे में भाई समर स्लैम तक आपको लेसनर देखने को इसलिए भी मिल सकते हैं because काफ़ी टाइम निकल जाएगा, यानी कि आप आराम से वेट कर सकते हो, आपको भी टाइम निकल जाएगा एंड साथ में WWE भी वेट करेगी माहौल देखने के लिए। तो ईजिली लेसनर का जो मुद्दा है वो और ठंडा हो जाएगा, क्योंकि जब लेसनर का मुद्दा चालू हुआ था फरवरी या जनवरी एंड में तो उस टाइम काफ़ी पीक पे था, लेकिन उसके बाद धीरे धीरे मुद्दा शांत होने लगा एंड अगस्त आते आते ही और ज़्यादा शांत हो जाएगा, ठंडा हो जाएगा एंड उसी टाइम पर लेसनर का रिटर्न होगा, because WWE इसको लेकर डिस्कशन करना चालू कर चुकी है। तो मोस्ट लाइकली अभी अगस्त के लिए जो इवेंट है समर स्लैम वही फेवरेट दिख रहा है एंड वहीं पे आपको लेसनर देखने को मिलेंगे, सबसे ज़्यादा चांसेस अभी उसके ही हैं। आगे बढ़ते हैं गाइस, बात करते हैं अगली स्टोरी के बारे में जो कि Alexa Bliss को लेके। तो भाई Alexa Bliss ने टीज करा है अपना पॉसिबल समर स्लैम रिटर्न। अब कल भी मैंने आपको बताया था कि ड्रेडमेयर चैनल के ऊपर एलेक्सा को लेकर टीज आया, उनको लेकर वीडियो पोस्ट करी गई। अब देखो मैं श्योर नहीं हूँ कि भाई ये WWE से ऑथेंटिकेटेड है या फिर नहीं, WWE के साथ लिंक्ड है या फिर नहीं, लेकिन देखना होगा, वक्त बताएगा। लेकिन कल टीज वगैरह निकल के सामने आया था रॉ खत्म होने के बाद एंड उसके बाद अब मैं आपको बता दूं भाई कि Alexa Bliss ने भी टीज करा है। कल Alexa Bliss ट्विटर के ऊपर क्यू एन ए कर रही थी तो इन्होंने एक फ़ैन का भी रिस्पॉन्ड करा, साथ में WWE की जो अनाउंसमेंट पोस्ट आई ट्रिपल एच की तरफ से समर स्लैम को लेके, उसको कोट करती हैं एंड लिखती हैं ओ एच यानी ओ। तो यहाँ पे इस चीज़ के ऊपर बेसिकली वो नज़र डालती हैं एंड दिखाती हैं कि हाँ मेरा ध्यान है इसके ऊपर। तो ये मोस्ट लाइकली समर स्लैम रिटर्न का टीज है। साथ में एक फ़ैन ने ट्वीट करा था क्यू एन ए के अंदर ही एंड वो पूछता है you ever plan on returning, तो यहाँ पे इसका रिप्लाई सिंपल आता है, तीन से यहाँ पे लेटर्स हैं एंड वो है येप।
तो ये कंफर्म बताती हैं कि हाँ प्लान्स तो हैं वो वापस आएंगी। तो अभी के हिसाब से भाई समर स्लैम मोस्ट लाइकली लगता है, बिकॉज मैंने आपको कल ही बताया कि समर स्लैम बड़ा होने वाला है। एंड अभी मैंने आपको लेसनर के भी बारे में बताया कि WWE क्लीवलैंड से समर स्लैम को बिगेस्ट समर स्लैम बनाने की कोशिश करेगी। एंड अभी मोस्ट लाइकली Alexa Bliss भी आपको वहीं पे देखने को मिले, बिकॉज ऐसा टीज कर रही हैं। इससे पहले भी रिसेंट के किसी भी इवेंट को लेकर अलेक्सा ने कुछ भी रिस्पॉन्ड नहीं करा एंड आज ना कल रिटर्न होना ही है। ऑल्सो साथ में ड्रेडमेयर का भी टीज आ रहा है, तो क्या ये सारी चीज़ें लिंक्ड है वो तो वक्त बताएगा। थोड़ा अगस्त तक का वेट करना पड़ेगा रेसलमेनिया खत्म होने के बाद, और चीज़ें ज़्यादा क्लैरिफाई होगी एंड अपडेट्स वगैरह आएगी तो मैं आपको बताऊंगा। बस आप चैनल के साथ लिंक्ड रहो, ज्वाइन रहो भाई, एक्टिव रहो। एंड अलेक्सा का ये टीज निकल गया है, तो क्या आप चाहोगे कि समर स्लैम के अंदर Alexa Bliss का रिटर्न हो एंड किस वे में हो, क्या वो बेबी फेस की तरह है या फिर हील की तरह या फिर ट्विनर या फिर सिंपल हॉरर कैरेक्टर एविल वाला? कमेंट करके आप लोग बता सकते हो अपने ओपिनियंस। अभी के हिसाब से Alexa Bliss ने ये कुछ टीज करा है अपने रिटर्न को लेकर, तो मोस्ट लाइकली प्लेस अभी समर स्लैम 2024 दिख रहा है, यानी कि क्लीवलैंड से, जो कि लोगन पॉल ने कल इम्पल्सिव पे अनाउंस करा। आगे बढ़ते हैं गाइस, बात करते हैं अगली स्टोरी के बारे में जो कि John Cena को लेकर। अब John Cena ने रिसेंट में अपने रिटर्न वगैरह को टीज करा, काफ़ी कुछ करा भाई ऑस्कर्स में, तो कैसे चलेगा John Cena वो भी हमने देखा। अब अभी के हिसाब से John Cena भाई अपने retirement के ऊपर बात करते हैं कि कब हम लोग एक्सपेक्ट कर सकते हैं John Cena की retirement को। ये कुछ John Cena ने कमेंट करा अपने रिसेंट इंटरव्यू के अंदर। हालांकि हमेशा से वो टीज़ कर रहे हैं रिसेंट टाइम अपने retirement को। सोलो सिकोआ से हारने के बाद तो लगा भाई कि ये इनका लास्ट मैच ही था, लेकिन ऐसा कुछ नहीं था। अभी John Cena का थोड़ा और वक्त बचा हुआ है WWE के अंदर एंड John Cena आपको कम्पीट वम्पीट करते हुए दिखेंगे आने वाले टाइम में। लेकिन John Cena प्रॉपर कब रिटायर होंगे रेसलिंग से, इसको लेकर एक अच्छा अंदाज़ा मिल गया हमें एंड John Cena ने खुद से कहा है। तो रिसेंट इंटरव्यू में जब John Cena आते हैं तो कहते हैं कि भाई देखो retirement को लेके एक चीज़ मैं क्लियर कर दूं कि मैं 50 साल का होने के बाद रेसल नहीं करूंगा, यानी कि जैसी मेरी एज हो जाएगी 50 इयर्स की उसके बाद रेसल वेसल करना ख़त्म, यानी कि जब तक मैं 50 का नहीं होता इसका मतलब वही है कि वो रेसल करते रहेंगे। अभी क्या है John Cena की एज, तो अभी है John Cena की एज 46, यानी कि मान के चलो लगभग 47 के लगभग होगी, 46 47, यानी कि लगभग 3 से 4 साल बचे हुए हैं John Cena के करियर में। बताया जा रहा है कि 2027 में वो 50 साल के होंगे, यानी इस साल वो 47 के हो जाएंगे, दैट मीन्स यानी कि अभी 2024 से 3 साल और बचे हैं John Cena के लिए, यानी कि मैक्स टू मैक्स मान के चलो 3 रेसलमेनियाज और John Cena आपको देखने को मिलेंगे। तो अभी के हिसाब से भाई ये कुछ John Cena ने कहा है एंड उसको अंदाज़ा लगाएंगे तो यही कुछ निकलता है। तो आई थिंक ये इनफ टाइम है, बिकॉज मुझे पर्सनली लग रहा था कि शायद John Cena का 2024 ही लास्ट होगा, लेकिन अगर ये 2027 तक देखने को मिलेंगे भाई तब तो बहुत ही बड़ी चीज़ है। अभी के हिसाब से आप क्या सोचते हो इसके बारे में कमेंट करके बता सकते हो। अगली स्टोरी कवर करते हैं जो कि Mercedes Mone यानी कि साशा बैंक्स को लेकर। तो आज फाइनली भाई हो सकता है आज या फिर कल कह लो, हमारे हिसाब से थोड़ा टाइम डिफरेंस की वजह से कल सुबह आपको साशा बैंक्स का डेब्यू देखने को मिल जाएगा AEW के अंदर। कल है AEW बिग बिजनेस बॉस्टन से एंड मैंने आपको पहले ही बताया था कि इस वाले इवेंट के अंदर साशा बैंक्स यानी कि Mercedes Mone के AEW में जाने के चांसेस बहुत ही ज़्यादा वहाँ पे डेब्यू कर सकती है, बिकॉज इन्होंने भाई काफ़ी टीज वगैरह भी करा है बिग बिजनेस एंड साथ में बॉस्टन साशा बैंक्स का होम टाउन है, तो वहाँ पे वो देखने को मिल सकती है। ऑल्सो बताया गया कि उन्होंने डील भी साइन कर ली है AEW के साथ, तो अब ये करी है नहीं करी है तो कल आइडिया लग ही जाएगा, कल सुबह में ये पता चल जाएगा। तो अगर ये होगा तो मैं आपको बता भी दूंगा, लेकिन अभी के हिसाब से मैं आपको रिमाइंड करा रहा हूँ कि चांसेस अच्छे खासे हैं कि साशा बैंक्स आपको देखने को मिलेंगी कल AEW बिग बिजनेस में। तो अभी के हिसाब से ये अपडेट है। अब देखो भाई WWE के अंदर तो वो आने से रही, मतलब आज ना कल वो आएंगी, वो उन्होंने कहा भी है कि एक ना एक टाइम पे इवेंचुअली वो WWE के अंदर वापस आएंगी, लेकिन अभी नहीं। अभी जो इनका नेक्स्ट रिटर्न है या फिर कह लो रेसलिंग रिटर्न या AEW वो आपको कल देखने को मिलेगा मोस्ट लाइकली। अब नहीं होता तो अलग बात है, लेकिन चांसेस कल के ही ज़्यादा हैं एंड स्पॉयलर्स वगैरह भी काफ़ी सारे लोगों ने दे दिए हैं। इवन साशा बैंक्स खुद भी टीज कर रही थी, तो Mercedes Mone आपको AEW के अंदर देखने को मिलेंगी कल। बाकी ये होगा डब्ल्यू वगैरह तो मैं आपको बताऊंगा। Let's see internet कल कैसा रिएक्ट करता है इस चीज़ के ऊपर। आगे बढ़ते हैं गाइस, बात करते हैं अपनी नेक्स्ट एंड फाइनल स्टोरी के बारे में, जो कि Cody Rhodes and Randy Orton को लेके। Cody Rhodes versus Randy Orton को लेके WWE के पास है ऑलरेडी प्लान्स, इसको लेके अपडेट है, मैं आपको बता दूं। Cody Rhodes देखो भाई ऑलमोस्ट श्योर हूं मैं, एंड सबको पता है कि रेसलमेनिया 40 में फाइनली बन जाएंगे अनडिस्प्यूटेड चैंपियन, अपनी स्टोरी फिनिश कर देंगे। उसके बाद कई सारी फ्यूड्स है जो कि उनकी होगी, मोस्ट लाइकली वो काफ़ी सारे ऐसे सुपरस्टार्स को फेस करेंगे जिनको वो एलिवेट करने वाले होंगे, न्यू कमर्स होंगे भाई, फाइटिंग चैंपियन होंगे फॉर श्योर, क्योंकि रोमन से अलग ही दिखना है तो फाइटिंग चैंपियन होना पड़ेगा। अब एक फ्यूड आपको भी मालूम है, हम सबको मालूम है, वो प्री डिटरमाइंड है पहले से ही कि randy orton के साथ उनकी होगी। काफ़ी लंबी चौड़ी हिस्ट्री है एंड आपको मालूम ही होगा वो सब लेगेसी के मेंबर्स भी थे। साथ में हमने देखा भी कि जब आए भी थे Cody Rhodes तो उसके साथ भी एक दो सेगमेंट्स हमें देखने को मिले randy orton के साथ उनके। एंड मैं आपको बता दूं कि WWE बहुत पहले ही शायद कर चुकी होती Randy Orton versus Cody Rhodes, but because Randy Orton injured हो गए एंड ये चीज़ थोड़ी ज़्यादा WWE को पोस्टपोन करनी पड़ी रिटर्न वगैरह randy orton का, तो टाइम लग गया इस चीज़ में। अब ऐसे में randy orton भाई Cody Rhodes को डायरेक्ट टाइटल के लिए ही चैलेंज करेंगे। जब Cody Rhodes की रेन थोड़ी लंबी हो जाएगी, पाँच छः महीने सात महीना, फिर कह सकते हो भाई जब उनकी रेन में हमें देखने लगा कि अब कोई बच नहीं रहा है जो कि कोडी को हराए, जब ये रोमन वाली सिचुएशन पहुंच जाएगी तो then आपको randy orton दिखेंगे प्रॉपर हील टर्न करते हुए, because heel turn अभी भी randy orton का बाकी है, अभी वो हील नहीं है, अभी वो बेबी फेस ही है। And Randy Orton as a heel and Cody Rhodes as a face, आपको मालूम है कि एक मनी फ्यूड है जो कि आज ना कल होने वाली है, तो आपको randy orton दिखेंगे कोडी को फेस करते हुए। एंड WWE ऑलरेडी इस चीज़ को लिख के बैठ चुकी है कि भाई ये तो करना ही है। तो हमें पहले भी पता था कि जब कोडी आया था रेसलमेनिया 38 में तभी ये होगा, एंड जब ये टाइटल के लिए होगा तो और मसालेदार होगा। तो अब मेरा आपसे सवाल है कि आप लोग किस इवेंट के अंदर इस चीज़ को देखना चाहोगे? हालांकि ऐसे ये रेसलमेनिया वर्दी मैच है, लेकिन आप लोग थॉट्स कमेंट करके बताना। फिलहाल इस वीडियो के लिए ये कुछ अपडेट्स थी, I hope आपको इन्फॉर्मेशन मिली हो। मिले तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें चैनल को, ताकि आने वाले टाइम के अंदर आपको और भी ऐसी WWE की न्यूज़, रूमर, अपडेट सबको सबसे पहले मिलते रहे। फॉलो कर सकते हैं मुझे इंस्टाग्राम एंड ट्विटर पर, लिंक आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में। ज्वाइन कर सकते हैं Whatsapp channel को, उसके भी लिंक डिस्क्रिप्शन में। मिलते हैं अपनी नेक्स्ट ऑफर काफी इंटरेस्टिंग वीडियो में।